Hello friends, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे वीडियो में डिस्कस करूंगा Septic tank और सोक पिट के बारे में। मेरे से बहुत से लोगों ने पूछा था कि सर हमें Septic tank soak pit एक साथ बना सकते हैं क्या, हम अगर बनाएंगे भी तो हमें कौन-कौन सी बातें ध्यान रखनी है। तो आज इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल देने वाला हूँ अगर आप सोक पिट के साथ साथ Septic tank भी बनाना चाह रहे हैं तो इस वीडियो को प्लीज़ पूरा एंड तक देखना, क्योंकि जो भी बातें बताऊँगा वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है आपके लिए। तो जैसे कि दोस्तों हम यहाँ देख जो पा रहे हैं ये Septic tank और सोक पिट एक साथ ही है। अगर मैं पहले इसकी साइज़ के बारे में आपको बता देता हूँ तो साइज़ दोस्तों इसका जो है वो इसकी जो लंबाई आप देख रहे हैं वो 12 फीट की है, ठीक है, और जो चौड़ाई दी गई है वो 6 फीट में है और जो उसकी गहराई है वो 7 फीट की है, ठीक है। अब दोस्तों ये ओवरऑल है। अगर हम बात करेंगे दोस्तों सिर्फ यहाँ पे इस साइज़ की, तो साइज़ दोस्तों डिपेंड रहता है, हर एक घर का अलग बनता है, क्योंकि इसमें दोस्तों हर एक घर में अलग नंबर ऑफ पर्सन रहते हैं, जो मेंबर होते हैं उनकी संख्या अलग अलग होती है, किसी की ज़्यादा होती है किसी की कम होती है, तो उसके रिलेटेड दोस्तों इन साइज चेंज हो जाते हैं। अगर दोस्तों आपको साइज़ के ऊपर वीडियो चाहिए तो मुझे आप बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा। अगर दोस्तों हम बात करें दूसरी चीज़, तो देखिए यहाँ पे जो सिर्फ Septic tank है हमारा, जिस एरिया में हमारा प्लास्टर प्लास्टर हो रखा है, तो इनको दोस्तों दो भागों में डिवाइड कर दिया है, जो कि देख पा रहे हैं जिसकी चौड़ाई हमें ढाई फीट है, ढाई ढाई फीट में इसको डिवाइड कर दिया है और ठीक है, अब यहाँ पे प्लास्टर उस एरिया में कर दिया गया है। अब दोस्तों हम बात करेंगे जो सोक पिट है, तो सोक पिट की को दो हिस्सों में बांटा है, लेकिन वो एक Septic tank के पहले एंड पे है फिर दूसरे एंड पे है, ठीक है। तो उसमें क्या है कि उसकी चौड़ाई 3 फीट रखी गई है और तीन तीन फीट में ये बनाया गया है दोनों की। और हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे बफल वॉल। बफल वॉल दोस्तों क्या होती हैं, जो हमारे Septic tank में नीचे बीच में जो 4-4 इंची की दीवारें हैं जिनको इनसे पार्टीशन किया गया है, यही बफल वॉल होती हैं। और ये दोस्तों हमारी 4 इंची में बनाई गई हैं। 3 बफल वॉल हैं, तो तीनों को ही अलग-अलग अलग-अलग पार्टीशन करने के लिए ही इस्तेमाल किया गया है। अब यहाँ पे दोस्तों बफल वॉल में भी आपको ध्यान क्या रखना है, जैसे दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आप एक मेन मेन जो हमारा पार्टीशन रहेगा उसके नीचे ठीक दीवार में आप देखेंगे कि यहाँ पे एक कटिंग की गई है। अब दोस्तों क्या होगा, जैसे ही हमारा जो इस चैम्बर में आएगा फिर नीचे से क्या होगा वो दूसरे बराबर वाले चैम्बर में फिल हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे हम बात करें तो नीचे जो कट दिया गया है ये 2 फीट बाय 3 फीट का दिया गया है। जैसे ही हमारा मेन उसमें आएगा तो वो नीचे से दूसरे वाले में फिल होएगा। अब दोस्तों फिल जैसे ही हमारा ये इतना पोर्शन फिल होने लगेगा ऊपर तक, तो जैसे ही आप देखेंगे कि यहाँ पे एक जो बराबर वाली दीवार है उसकी हाइट आ, सारी दीवारों से कंपेयर में नीचे रखी गई है, यानी कि 1 फीट कम रखी गई है। जैसे ही ये फिल होता रहेगा तो ये जस्ट ऊपर से बराबर में क्या होगा कि हमारा जो सोक पिट है उसकी तरफ ये चला जाएगा, यानी उस पोर्शन में ये बह जाएगा। और साथ ही दोस्तों जो हमारा नीचे आप देखेंगे सोक पिट में यहाँ पे नीचे बीच में क्या किया गया है कि हनी कॉम की तरह ब्रिक वर्क किया गया है, हनी कॉम ब्रिक वर्क बोलते हैं इसको, जहाँ पे आपको हल्के हल्के से होल दिखाई दे रहे हैं। ये दोस्तों क्या होगा, जैसे ही हमारा जो वेस्टेज रहेगा वो इसमें गिरेगा, डंप होगा तो हमारा वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये सोक पिट जो है, ठीक है।
ऐसे ही दोस्तों क्या करेंगे, जो हमारा बराबर वाला दूसरा सोक पिट है तो उसकी जो दीवार है उसमें भी थोड़ा सा गैप छोड़ा जाएगा ऊपर, ताकि जब इमरजेंसी में हमारा Septic tank फुल होने के चांसेस में होगा तो हमारा दूसरा सोक पिट भी काम करेगा। ठीक है, तो ये दो सोक पिट देना काफ़ी नेसेसरी है। जैसे कि अगर हम बात करें Septic tank के साइज़ के ऊपर भी डिपेंड रहता है कि आपको सोक पिट एक ही से काम चल जाएगा या दो से। तो मेरे कंडीशन में या तो देखिए आप सोक पिट का साइज़ काफ़ी बड़ा करें, या अगर आप दो दो भागों में करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं एक चीज़ की बात और करता हूँ, यहाँ पे दोस्तों आप सोक पिट तो बना रहे हैं, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं यहाँ पे एक हल्की सी कंजूसी कर देते हैं कि Septic tank में वो वाटर प्रूफिंग नहीं कराते। यहाँ दोस्तों आपको वाटर प्रूफिंग कराना ज़रूरी होता है, तो इसलिए आप इस चीज़ को ना नज़रअंदाज करें, वहाँ पे कराएँ ज़रूर। अब दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ जिस पोर्शन में प्लास्टर किया गया है, तो प्लास्टर करते समय आपको ध्यान रखना है जो साइड में कॉर्नर पे टेपर बनाया गया है, आप देख पा रहे होंगे इजीली आपको दिख रहा होगा, तो उस तरीके से आपको करना है, क्योंकि दोस्तों इन चैम्बरों में पानी हमेशा भरा रहता है, तो जो हमारे दीवार के कॉर्नर होते हैं उनमें भी दोस्तों वहाँ पर पानी पेनिट्रेट होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, तो वहाँ पर आप ध्यान रखें। जब आप अपने घर में Septic tank बना रहे हों या सोकपिट सोकपिट बना रहे हों तो दोस्तों आप का जस्ट कोई बराबर में चिपका हुआ दीवार से कोई रूम नहीं होना चाहिए, ना ही कोई घर की दीवार होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पे दोस्तों सीलन आने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। इसलिए दोस्तों आपको करना क्या, वाटर प्रूफिंग आपको बहुत नेसेसरी है करना। तो इनके दोस्तों देखिए अगर सोक पिट और Septic tank अगर आप जो बनाना चाहते हैं एक साथ, तो इस वीडियो में मैंने आपको कोशिश की है कि इससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी है वो क्लियर करने की। इन इनकेस अगर अब भी कोई डाउट रह गया है तो कमेंट में टाइप कर देना है, मैं उसका जवाब दे दूंगा, या फिर तुम्हें कुछ मुझे बताना है या कुछ पूछना है मुझसे तो भी कमेंट में टाइप कर दीजिए, मैं उसका जवाब भी दे दूंगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल subscribe नहीं किया तो subscribe भी कर देना। और thanks for watching video, मिलते हैं हम एक नई वीडियो में।